हेलो दोस्तों, जैसा कि आप सबको पता है कि मैं अपने यूट्यूब चैनल के माध्यम से शिक्षा और रोजगार से जुड़ी पल पल की अपडेट देते रहता हूँ। कुछ दिवस पूर्व मेरे कई साथी फेसबुक के माध्यम से, व्हाट्सएप के माध्यम से मुझसे कमेंट में पूछ रहे थे दोस्तों कि विषय शिक्षक बनने के लिए क्या क्वालिफिकेशन होनी चाहिए। जैसे मुझे मान लीजिए कि मैं हिंदी विषय ले विषय के शिक्षक बनना चाहता हूँ वर्ग दो में, तो मुझे हिंदी विषय के लिए क्या पढ़ाई करना चाहिए। अगर मैं गणित का शिक्षक बनना चाहता हूँ, संस्कृत का शिक्षक बनना चाहता हूँ, तो मुझे क्या पढ़ाई करना चाहिए। ये सब चीज़ें आज हम इस वीडियो के माध्यम से चर्चा करेंगे दोस्तों। यह छत्तीसगढ़ राजपत्र है जिसमें डिटेल से दी गई है कि कौन से विषय के शिक्षक बनने के लिए आपको क्या पढ़ाई करना आवश्यक है। तो देर न करते हुए चलिए शुरू करते हैं दोस्तों। देखिए, ये राजपत्र है जो कि पाँच मार्च 2019 को प्रकाशित किया गया है। इस राजपत्र में शिक्षक बनने से संबंधित, नियुक्ति से संबंधित संपूर्ण जानकारी साझा की गई है छत्तीसगढ़ सरकार द्वारा दोस्तों। इसमें हम केवल उसी बिंदु पर चर्चा करेंगे जिस बिंदु के लिए वीडियो बनाया गया है। तो देखिए दोस्तों, यदि आप विषय शिक्षक बनना चाहते हैं तो सबसे पहले देखिए अंग्रेजी। तो यदि आप अंग्रेजी विषय के शिक्षक बनना चाहते हैं, वर्ग दो की मैं बात कर रहा हूं, तो वर्ग दो के लिए आपके पास अंग्रेजी साहित्य स्नातक स्तर पर एक विषय के रूप में रहा हो, अर्थात आपका बीए में अंग्रेजी साहित्य एक विषय के रूप में आपने लिया है तो आप शिक्षक अंग्रेजी बन सकते हैं। याद रखना दोस्तों, इसमें अंग्रेजी सामान्य जो फंडामेंटल है उससे आप शिक्षक नहीं बन सकते। अंग्रेजी साहित्य इंग्लिश लिटरेचर का विषय आपके ग्रेजुएशन में होना चाहिए। ऐसे ही यदि आप हिंदी के शिक्षक बनना चाहते हैं तो हिंदी साहित्य में आपका स्नातक विषय में एक विषय के रूप में रहा हो तो स्नातक की परीक्षा में हिंदी लिटरेचर आपका होना चाहिए। वैसे ही यदि आप सामाजिक विज्ञान के शिक्षक बनना चाहते हैं तो इतिहास, भूगोल, अर्थशास्त्र, राजनीति विज्ञान में से एक विषय लेना अनिवार्य है दोस्तों। यदि आप जीव विज्ञान के शिक्षक बनना चाहते हैं ये स्नातकोत्तर के रूप में, तो रसायन शास्त्र, वनस्पति विज्ञान, प्राणी विज्ञान, सैन्य विज्ञान, भूगर्भ विज्ञान में से कोई भी दो विषय स्नातक स्तर पर रहा हो तब आप जीव विज्ञान के शिक्षक बन पाएंगे दोस्तों। यदि हम बात करें संस्कृत के शिक्षक की, तो संस्कृत साहित्य में स्नातक में एक विषय के रूप में रहा हो या बीए क्लासिक में आपने किया है ग्रेजुएशन या संस्कृत में स्नातकोत्तर है तो आप संस्कृत के शिक्षक बन सकते हैं। इसमें यह छूट दी गई है दोस्तों। देखिए, अंग्रेजी के यदि आप शिक्षक बनना चाहते हैं वर्ग दो तो स्नातक में अंग्रेजी होना चाहिए, लेकिन संस्कृत विषय के यदि वर्ग दो के शिक्षक बन रहे हैं तो यदि आपका ग्रेजुएशन में संस्कृत नहीं है किंतु स्नातकोत्तर में एमए में संस्कृत विषय लिए हैं तब भी आप संस्कृत में वर्ग दो के शिक्षक बन पाएंगे।
वैसे ही गणित की अगर हम बात करें तो गणित विषय, गणित के साथ निम्नलिखित में से दो विषय और होना चाहिए, जिसमें आपका भौतिक, रसायन, इलेक्ट्रॉनिक्स, कंप्यूटर साइंस, सांख्यिकी, सैन्य विज्ञान, भूगर्भ विज्ञान, इनमें से दो विषय और आप गणित के साथ में लिए हो तो गणित के शिक्षक बन पाएंगे। उर्दू शिक्षक की बात करें तो बीए उर्दू होना चाहिए। कृषि शिक्षक की बात करें तो एग्रीकल्चर की पढ़ाई आपने की है तो आप बन पाएंगे शिक्षक। संगीत के लिए संगीत शिक्षक, तबला के लिए तबला से संबंधित होना चाहिए। इसके साथ साथ देखिए दोस्तों, आपके इसके अलावा आप टेट की परीक्षा भी आपको उत्तीर्ण करना अनिवार्य होगा। इसमें आठ से दस तक अर्थात कृषि विषय के लिए, संगीत और तबला वादन विषय के लिए डीएड या बीएड और टेट की अनिवार्यता नहीं है, अर्थात इसमें टेट की आवश्यकता नहीं पड़ेगी। कृषि के लिए, संगीत के लिए और तबला के लिए आपको कृषि की डीएड या बीएड की पढ़ाई करना जरूरी नहीं है। बाकी अन्य विषयों के शिक्षक बनने के लिए आप बीएड या डीएड हो, साथ ही साथ आपको टेट की परीक्षा भी उत्तीर्ण करनी होगी। तो यह अनिवार्य विषय है तथा उनके लिए क्या-क्या क्वालिफिकेशन निर्धारित की गई है ये जानकारी है। साथ ही साथ दोस्तों मैं एक चीज़ें और बता देना चाहता हूँ आपको, ये बात बिल्कुल याद रखें, यदि आपने कक्षा बारहवीं में पचास प्रतिशत से कम अंकों के साथ उत्तीर्ण किया है सहायक शिक्षक के लिए, साथ ही साथ शिक्षक पद के लिए यदि आपने स्नातक में पचास प्रतिशत से कम अंक अर्जित किया है तो आपको शिक्षक बनने में कठिनाई होगी। इसीलिए यदि आप बीएड डीएड की पढ़ाई भी कर रहे हैं तो यदि आपकी प्रतिशत पचास से कम है दोस्तों तो आप बीएड ना करें, डीएड ना करें, क्योंकि शिक्षक हेतु, शिक्षक के पद हेतु आप अपात्र कर दिए जाएंगे। तो इस बात का जरूर ध्यान रखें, यदि आपने दसवीं बारहवीं स्नातक स्तर पर पचास प्रतिशत अंकों के साथ उत्तीर्ण होंगे तभी बीएड डीएड की पढ़ाई करेंगे, अदरवाइज ना करें, क्योंकि शिक्षा विभाग में बहुत सारे रूल्स एंड रेगुलेशंस अलग हैं दोस्तों, जिसमें आप एक शिक्षक बन रहे हैं तो शिक्षक के लिए एक लिमिटेशंस होती हैं, कम से कम अच्छे अंकों के साथ पचास प्रतिशत अंकों के साथ उत्तीर्ण हैं तभी आप योग्य शिक्षक बन पाएंगे। तो आज का ये वीडियो रहा दोस्तों, कौन से विषय शिक्षक बनने के लिए क्या पढ़ाई आवश्यक होती है। अगले वीडियो में हम फिर मिलेंगे, तब तक के लिए इजाज़त दीजिए। जय हिंद, जय भारत, जय छत्तीसगढ़।